नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विद्यार्थी जीवन से संबंधित सभी सूचनाएं प्रदान की जाती हैं। उसी क्रम में आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती की। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। चुनाव नज़दीक हैं और विद्यार्थी परेशान हैं कि कहीं ये भर्ती लटक ना जाए, चुनावों की भेंट न चढ़ जाए और अभी तक पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नत बोर्ड ने इसकी तारीखों का ऐलान नहीं किया है। पुलिस भर्ती बोर्ड के द्वारा तरह तरह के जो पत्र हैं समय समय पर वायरल किए जा रहे हैं, कभी 20 अक्टूबर को लेकर के, कभी 12 अक्टूबर को लेकर के, तो वहीं पर सोशल मीडिया के माध्यम से भी अलग अलग तारीखों का ऐलान किया जा रहा है। सोशल मीडिया में 7 नवंबर की भी चर्चा चल रही थी और उधर पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नत बोर्ड के जो डीजी हैं उन्होंने नवंबर लास्ट से परीक्षाएं शुरू करने का ऐलान किया था समाचार पत्रों के माध्यम से। मैंने आप, मैंने एक वीडियो बनाया था दो दिन पहले, जब मैंने ये बताया था कि मेरी पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नत बोर्ड से बातचीत हुई है, तो उन्होंने किसी भी पत्र के बारे में जानकारी नहीं दी और उन्होंने कहा कि हम समय से आपको जानकारी दे देंगे और वेबसाइट पर अपडेट कर देंगे। और वहीं पर मैंने आप लोगों से ये भी बताया था कि जो बहुत सारे परीक्षा केंद्र हैं, एग्जाम सेंटर है, वहाँ पर मेरी लगातार बात हो रही है और मैं आपको बहुत जल्दी जो है इसके बारे में ऑथेंटिक जानकारी दे दूंगा। फाइनली जानकारी मिल गई है और परीक्षा केंद्रों को एक पत्र भेजा गया था 27 अक्टूबर को, आप लोगों ने देखा होगा, मैंने भी उस पर वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आप लोगों से ये बात बताई थी कि अभी सेंटर मांगे जा रहे हैं कि सेंटर खाली हैं या नहीं खाली हैं। अभी सेंटर निश्चित नहीं हो पाया है कि ये परीक्षाएं 12 तारीख से ही होंगी। इस पत्र में ये बताया गया था कि ये जो परीक्षाओं का जो आयोजन है वो 12 नवंबर से लेकर के 1 दिसंबर के बीच में कराया जाना निर्धारित है। बहुत सारे यूट्यूबर्स ने भी इस पत्र के बारे में जानकारी दी थी और ज़्यादातर यूट्यूबर्स ने बताया था कि ये जो वीडियो है, ये जो पत्र है ये फेक है या 12 तारीख से परीक्षाएं नहीं हो सकती हैं। और मैंने भी आप लोगों से बताया था कि इतनी जल्दी परीक्षाएं जो हैं वो आयोजित होना मुश्किल है, सेंटर अभी नहीं मिल रहे हैं। और वास्तविकता भी यही थी और सच्चाई भी यही थी कि परीक्षा केंद्र निर्धारित नहीं थे और ये कोशिश उसी तरीके से जिस तरीके से 20 अक्टूबर को कोशिश की जा रही थी। फाइनली आज फिर मैंने पता किया है, बहुत सारे परीक्षा केंद्र प्रयागराज के हैं और कुछ लखनऊ के हैं जहां पर यह परीक्षा आयोजित होनी है। जानकारी ये मिली है कि जो तारीखें बताई गई थी 27 अक्टूबर यानी कि 12 नवंबर से लेकर के 1 दिसंबर तक परीक्षाओं के बारे में, आ, इसके परीक्षा केंद्रों का काम लगभग 95% तक पूरा हो चुका है और ये परीक्षा 12 नवंबर से ही हो सकती है। इसके बारे में आज फिर से बहुत सारे परीक्षा केंद्रों में एक पत्र 30 अक्टूबर को भेजा गया था, रात को, कल शाम को भेजा गया था। और इसमें जितने भी थाने हैं परीक्षा केंद्रों के आसपास के, और वहाँ पर जाकर के वेरिफिकेशन करवाना है और एक शपथ पत्र इत्यादि देना है। कुल मिलाकर के कुछ फॉर्मेलिटीज़ हैं, वो फॉर्मेलिटीज़ करनी है। और 12 तारीख को जो परीक्षा की जो योजना है वो बिल्कुल सही है। अगर कोई और अड़चन नहीं आती, कुछ और कारण नहीं आते हैं, तो पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नत बोर्ड 12 नवंबर से ही परीक्षाओं की तैयारी कर रहा है। और इसलिए आप लोग सोच लीजिए, अगर आप लोग घर जा रहे हो तो आप लोग विचार कर लीजिए, आप लोग अपनी पढ़ाई करते रहें। परीक्षा फिलहाल आज की डेट की सूचना ये है कि आपकी जो परीक्षा है वो 12 नवंबर से ही हो सकती है। और मैं सकना शब्द का प्रयोग कर रहा हूं यहाँ पर, क्योंकि किसी भी चीज़ की संभावना नहीं होती। एक दिन पहले भी नोटिस जारी कर दी जाती है कि ये परीक्षा इस तारीख को नहीं होगी। बहुत सारे कारण होते हैं, इसलिए मैं हंड्रेड परसेंट नहीं कह सकता, लेकिन ये दावा है कि जो 12 नवंबर वाला जो पत्र है, जो पत्र 27 तारीख को भेजा गया था ये वाला, और जो पत्र आज सभी जगह भेजा गया है, मैं दिखा नहीं सकता हूँ, मुझे रोका गया है दिखाने के लिए, और चूँकि वो गोपनीय पत्र है और इसलिए ये परीक्षाएं जो है आपकी 12 तारीख से होने जा रही है। एडमिट कार्ड दीपावली के बाद तुरंत जारी कर दिए जाएंगे। मॉक टेस्ट का मौका दिया जाएगा इन विद्यार्थियों को घर बैठे। मॉक टेस्ट 7, 8, 9 तारीख को ये विद्यार्थी मॉक टेस्ट देंगे कि क्या, किस तरीके से पेपर होगा, ऑनलाइन क्या चीज़ें होंगी, इसके लिए विद्यार्थियों को मॉक टेस्ट भी दिया जाएगा, एक मौका दिया जाएगा। और जानकारी ये मिल रही है कि सबसे पहले विद्यार्थियों को संबंधित जो है, जहां पर विद्यार्थियों की परीक्षाएं होनी है वो सेंटर बताए जाएंगे, उसके बाद में वो शहर बताए जाएंगे, एग्जाम सिटी बताया जाएगा और उसके बाद में फिर सेंटर बताए जाएंगे। और पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नत बोर्ड जानबूझ करके इन विद्यार्थियों को जो है पहले से सूचित नहीं कर रहा है, बहुत पहले से एडमिट कार्ड बहुत पहले से एडमिट कार्ड जारी नहीं कर रहा है, ताकि विद्यार्थी जो है परीक्षा केंद्र इत्यादि पर जाकर के कोई सेटिंग ना कर सकें। जिस तरीके की सूचनाएं पिछली बार 2016 में जो परीक्षा हुई थी दरोगा भर्ती की, उसमें बहुत सारी जो सूचनाएं इस तरीके की आई थी। उसके बाद में दरोगा भर्ती की जो परीक्षा है वो स्थगित करनी पड़ी थी, रद्द करनी पड़ी थी और दोबारा दरोगा भर्ती की परीक्षा हुई थी। इसलिए ये सब एहतियात बरते जा रहे हैं और जो अच्छे परीक्षा केंद्र हैं उन्हीं को बनाया जा रहा है। तो आज के इस वीडियो में दरोगा भर्ती की यही सूचना है कि इसकी जो एडमिट कार्ड है वो दीपावली के बाद जारी हो सकते हैं। 12 तारीख के लिए सेंटर बनाने के लिए जो पत्र भेजा गया था 27 तारीख को, और एक पत्र आज भेजा गया है, नहीं कल या 30 अक्टूबर को जो पत्र भेजा गया था, ये दोनों पत्र बिल्कुल सही हैं। पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नत बोर्ड 12 नवंबर से ही परीक्षा कराने की पूरी योजना, पूरी तैयारियां कर रहा है। मैंने अपनी आंखों से वो पत्र देखा है और मेरी बात भी हुई है। और इन विद्यार्थियों को जो है एडमिट कार्ड दीपावली के बाद जारी होंगे और मॉक टेस्ट का भी मौका मिलेगा। ये तीन सूचनाएं। अब हम लोग बात करते हैं HIGH COURT की परीक्षा RO और ARO की। RO ARO के लिए भी परीक्षा केंद्र नवंबर के महीने में ही मांगे जा रहे हैं। RO ARO के लिए भी पहले जानकारी ये मिली थी कि 27 से परीक्षाएं होंगी। अब जानकारी निकल करके आ रही है कि इसी महीने नवंबर के महीने में ही HIGH COURT की भी परीक्षा हो सकती है। और RO ARO के बारे में इतना कहूँगा कि बहुत जल्दी परीक्षा होने वाली है, आ, लेकिन इस पर काम हो रहा है, जल्दी परीक्षा पर काम हो रहा है। अभी सेंटर पूरी तरीके से निश्चित नहीं हो पाए हैं, पूरे सेंटर नहीं मिल पाए हैं, लेकिन जो डेट है वो बहुत नज़दीक की डेट है, बहुत पास की डेट है। और जब तक सेंटर पूरे नहीं मिल जाएंगे तब तक मैं डेट अनाउंस नहीं करूंगा। और जब पूरी तरीके से सेंटर हो जाएगा, परीक्षा की पूरी तैयारियां हो जाएंगी, तभी मैं डेट का ऐलान करूंगा कि इस तारीख से आपकी परीक्षा होने वाली है। तो ठीक है दोस्तों, फिलहाल ये हो गई आज की अपडेट। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो सब्सक्राइब कर लें। एक बात और बता दूं कि अगर आप लोगों ने target with P S Parihar app को डाउनलोड ना किया हो तो target with P S Parihar app को अवश्य डाउनलोड कर लें, या target with P S Parihar dot com website को भी विजिट कर सकते हैं। इस वेबसाइट और इस ऐप में उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती का ज़बरदस्त टेस्ट सीरीज और मॉक टेस्ट उपलब्ध है। दरोगा भर्ती की जो पिछली परीक्षाएं हुई थी 2016 की, उन परीक्षाओं के भी प्रश्न पत्र हैं। अगर आप लोग चाहें तो उनके प्रश्न और उत्तर वो भी देख सकते हैं। तो ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।